Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे श्वेतवसन अपराध के बारे में और जानेंगे श्वेतवसन अपराध क्या होता है, इसकी परिभाषा जानेंगे सदरलैंड के अनुसार, हार्टुंग के अनुसार और टैफ्ट के अनुसार, क्लिनार्ड के अनुसार भी देख लेंगे हम थोड़ा। साथ ही साथ इसकी कुछ विशेषताओं को देखेंगे, श्वेतवसन अपराध की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। उसके बाद में हम देखेंगे श्वेतवसन अपराध के कौन-कौन से कारण होते हैं, जैसे कि कानून के प्रति अब अनभिज्ञता, मतलब कानून को ना जानना, पूंजी वर्ग की संरचना कैसे ज़्यादा बढ़ी, पूंजीवादी व्यवस्था बढ़ी, इसके कारण से किस प्रकार से श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिला, भौतिकतावादी युग में किस प्रकार से जो है श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिला, साथ ही राजनीतिक कारक कौन-कौन से हैं इसके, साथ ही साथ सामाजिक कारक, सांस्कृतिक कारक, इन सबसे किस प्रकार से श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिलता है, ठीक है। साथ ही दोषपूर्ण कानून व्यवस्था होने से, प्राथमिक नियंत्रण का अभाव होने से, सामाजिक विघटन होने से, ठीक है, इसी प्रकार से और भी कारणों को हम चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। साथ ही साथ श्वेतवसन अपराध की से रिलेटेड एक प्रश्न और एग्जाम में आपसे पूछा आता है कि अपराध और श्वेतवसन अपराध में क्या अंतर होता है। तो श्वेतवसन और अपराध में जो मतलब श्वेतवसन अपराध और अपराध में जो अंतर होता है उसके लिए मैं पर्सनली एक वीडियो बना दूंगा। अंतर से संबंधित एक एक वीडियो मैं बनाता रहता हूं, आपको पता होगा। तो अंतर से संबंधित वीडियो हम बना देंगे कि श्वेतवसन अपराध और अपराध में क्या अंतर होता है। इससे पहले आपने बाल अपराध और अपराध के बीच में अंतर देखा होगा। तो ठीक है, इतनी बात आपके समझ में आई। और एक बात और यहाँ से प्रश्न एक बन सकता है, जैसे कि जो श्वेतवसन अपराध की परिभाषा दी थी, सबसे फेमस परिभाषा है सदरलैंड की। किसकी है भैया? सबसे फेमस परिभाषा है सदरलैंड की। और सदरलैंड ने बताया कि जो श्वेतवसन अपराध होता है वह प्रतिष्ठित व्यक्तियों के द्वारा, जो उच्च जो समाज में जिनका उच्च पद होता है वो व्यक्ति ये अपराध करते हैं श्वेतवसन। और श्वेतवसन को एक और नाम से जानते हैं, सफ़ेद पोश अपराध। तो सफ़ेद पोश अपराध और श्वेतवसन अपराध एक ही अपराध होता है। तो सदरलैंड ने श्वेतवसन की तमाम सारी विशेषताएं बताई हैं, तो उन विशेषताओं को एक दिन मैं चर्चा करूंगा कि श्वेतवसन अपराध की विशेषताएं और परिभाषाएं अकॉर्डिंग टू सदरलैंड, यानी सदरलैंड के अनुसार। तो प्रश्न उससे भी कभी-कभी पूछा जा सकता है। और उनकी ने जो श्वेतवसन की परिभाषा दी है उसकी आलोचना भी करी है, जैसे कि टैफ्ट महोदय ने करी इनकी आलोचना। टैफ्ट महोदय ने कहा कि जो है अगर श्वेतवसन अपराध मतलब होता है कि जो <coughs> बढ़िया लोग होते हैं, यानी उच्च पद के लोग होते हैं, उच्च वर्ग के लोग होते हैं, वो अपराध करते हैं। टैफ्ट ने, वो सदरलैंड ने कहा था कि श्वेत अपराध, श्वेत वसन अपराध जो होता है वो उच्च वर्ग के व्यक्ति करते हैं। तो इसी बात को आधार बना करके टैफ्ट महोदय की आलोचना करते हैं। कहते हैं अगर उच्च पदों वाले व्यक्ति श्वेत वसन अपराध करते हैं तो जो झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं वो कौन सा अपराध करेंगे, वो वसनहीन अपराध करेंगे। अब मजाक बना लिया इनका, कहे कि टैफ्ट महोदय क्या कहे, कहे इसका मतलब वो वसनहीन अपराध हो गया जो मतलब आप बता रहे हो, सदरलैंड से कहा अगर तुम बता रहे हो कि जो उच्च पद के व्यक्ति हैं उन वो ये अपराध करते हैं मुख्यतया, तो जो <coughs> झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं या फिर जो गरीब हैं, अगर वो अपराध करते हैं तो उनको फिर हमको वसनहीन अपराध कहा जाना चाहिए। लेकिन टैफ्ट की ये आलोचना जो है स्वीकार्य नहीं है। साथ ही साथ सदरलैंड की और भी बहुत लोगों ने आलोचना करी, जैसे जॉर्ज कर्टेना ने करी है, उसके बाद में जे हाल ने भी करी, क्लिनार्ड ने करी, हार्टुंग ने करी है, ठीक है, जॉर्ज जॉर्ज बाल्ड ने करी है, हैपन ने भी करी है, वाल्टर रेकलेस ने भी करी है, कार्ल्डवेल ने भी करी है, न्यूमैन ने भी कहा है, क्विन ने भी कहा है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे इन सभी ने किस प्रकार से बताया, तो इसको भी एक वीडियो में मैं लाने का प्रयास करूंगा, लास्ट के समय में दे दूंगा। अभी जो है श्वेत व्यसन अपराध बस इतने आप समझिए क्या होता है, क्या इसके कारण होते हैं, क्या परिणाम होते हैं, इसको समझते हुए फिर आगे चलेंगे। श्वेत व्यसन अपराध आपका टॉपिक जब समाप्त हो जाएगा उसके बाद में हम आगे जैसे मादक द्रव्य व्यसन मोस्ट इंपॉर्टेंट है उस पर चर्चा करेंगे। मादक द्रव्य व्यसन के बाद में हम और भी जो है चैप्टर्स आपके सामने आते रहेंगे। आप चलिए शुरू कर लेते हैं श्वेत व्यसन अपराध बिना कुछ समय गंवाए हुए। हालांकि ये बातें इंपॉर्टेंट थी इसलिए मैंने आपको बता दी। अगर बातें अच्छी लग रही मित्रों तो वीडियो को लाइक करिए, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं हम, मतलब मिलेंगे हम अगले वीडियो में, लेकिन अभी तो पूरा वीडियो बाकी है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए मित्रों, आपके सामने स्लाइड प्रस्तुत है श्वेत वसन अपराध। श्वेत वसन अपराध या सपोत सफेद अपराध वो अपराध होता है जो क्या होता है, जो अच्छे वर्ग के लोग करते हैं या फिर व्यावसायिक लोग करते हैं या फिर अन्य प्रकार के जो उच्च वर्ग के श्रेणी में आते हैं वो ये अपराध करते हैं। देखिए, श्वेत वसन अपराध वह अपराध होता है जो सफ़ेद पोश, संभ्रांत अथवा अच्छे वर्ग के लोग द्वारा, लोगों के द्वारा किया जाता है। इसका मतलब सफ़ेद पोश संभ्रांत, इसका मतलब होता है कि उच्च वर्ग के लोग जो मतलब जो ठीक ठाक से रहते हों समाज में, उच्च वर्ग के व्यक्ति माने जाते हों, पूंजीपति वर्ग, ठीक है, इन सभी वर्ग से, ठीक। तो इनके द्वारा जो अपने व्यावसायिक क्रियाकलापों में किए जाते हैं, तो ये अपने क्रियाकलाप मतलब बहुत सारे बड़े बड़े धंधे खोले हुए होते हैं और बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, तो उनमें धीरे से इधर उधर का अपराध कर देते हैं। जैसे कि मूवीज़ वगैरह में आपने देखा होगा कि माल हो रहा है, जो है बात हो रही कि कहाँ, अरे कोई मूवी देख लो भैया, तो उसमें बात हो रही कि कालीन बेच रहे हैं लेकिन उधर से कट्टा बेच रहे हैं, या फिर ऐसे कि कोई चीज़ हो रहा है जिससे मतलब इधर से उधर से कोई चीज़ मतलब बेच रहे हैं, कहीं ड्रग्स सप्लाई कर रहे हैं, कहीं कुछ भी सप्लाई कर रहे हैं, तो वो चीज़ें होती हैं, इसमें ऐसे अपराध करते हैं लोग, ठीक। तो व्यावसायिक लोग मतलब अपने कार्यों के नीचे मतलब गोपनीयता को बनाए रखने रखते हुए और उसके बाद में कर लेते हैं, कोई कुछ किसी को पता भी नहीं चलता, ठीक। तो अपने क्रियाकलापों में करते हैं। अल्बर्ट मारिस, ये एक समाजशास्त्री हैं। अल्बर्ट मारिस ने अपनी पुस्तक क्रिमिनोलॉजी, तो इनकी एक पुस्तक है क्रिमिनोलॉजी, उसमें इन्होंने बताया अपराधों को परिभाषित करते हुए, इसमें कहा कि श्वेत वसन अपराध की चर्चा इन्होंने करी और कहा कि इसका व्यवस्थित विवेचन सदरलैंड, मतलब ये मतलब इसका जो व्यवस्थित रूप से अगर then माना जाए श्वेत वसन अपराध की परिभाषा मुख्य रूप से किसने दी, तो सदरलैंड ने दी है। तो सदरलैंड ने क्या दी है, इसकी मुख्य रूप से परिभाषा दी है। लेकिन अल्बर्ट मारिस ने अपनी पुस्तक क्रिमिनोलॉजी में श्वेत वसन की चर्चा भी करी है, ठीक। सभी समाज में श्वेत वसन अपराध एक प्रमुख समस्या होती है। श्वेत वसन अपराधी ये ऐसे लोग हैं जो रोज अपने दैनिक क्रियाकलापों में अपराध करते हैं परंतु कानून कानून के दांव पेच में नहीं आते। डेली करते हैं अपराध, यानी रोज करते हैं, लेकिन कानून जो है वो समझ नहीं पाता है, फिर समझता है तो उसको इग्नोर करता है। ठीक इस प्रकार से अपराध करते हैं। सदरलैंड ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल्स ऑफ क्रिमिनोलॉजी, तो सदरलैंड की पुस्तक का क्या नाम है? प्रिंसिपल्स ऑफ क्रिमिनोलॉजी, यानी क्रिमिनोलॉजी का सिद्धांत, ठीक है, तो आपराधिक क्रियाकलापों का सिद्धांत बोल सकते हो आप। तो प्रिंसिपल्स ऑफ क्रिमिनोलॉजी, क्रिमिनल क्या होते हैं? तो क्रिमिनोलॉजी मतलब जो क्रिमिनल का अध्ययन करते हैं उसी को क्रिमिनोलॉजी कहते हैं, और इसी के सिद्धांत पर पुस्तक लिखी किसने? सदरलैंड ने, ठीक है। और क्रिमिनोलॉजी पुस्तक किसकी है? अल्बर्ट मारिस की। तो श्वेत बसन का अपराध इन्होंने विस्तृत रूप से करा है, किसने? सदरलैंड ने। तो आइए अब देख लेते हैं, ये तो सदर मतलब श्वेत बसन अपराध की थोड़ी बहुत बातें थी जो आपको जानना अति आवश्यक था। अब श्वेत बसन की अपराध की जो परिभाषा होती है, डेफिनेशंस होती है, उसको समझ लेते हैं थोड़ा। देखिए सदरलैंड महोदय कहते हैं श्वेत बसन अपराध की परिभाषा देते हुए कि श्वेत वसन अपराध जो होता है वह वह अपराध होता है जिसे प्रतिष्ठित और उच्च सामाजिक पद के व्यक्ति द्वारा अपने व्यवसाय काल में किया जाता है। क्या कहा इन्होंने? इन्होंने कहा जो उच्च वर्ग के लोग हैं, जो उच्च व्यक्ति होते हैं, वो अपना कोई जो है धंधा हुए खोले हुए होते हैं, उनके द्वारा क्या किए जाते हैं, उनके उन्हीं में वो अपराध कर लेते हैं, ठीक है, लेकिन वो कानून के दांव पेच में नहीं आते, ठीक है। कहने का मतलब यही था इनके। तो अपने व्यवसाय काल में ही करते हैं, जब वो अपना व्यवसाय कर रहे होते हैं तभी ये अपराध करते हैं, ऐसा मानना किसका? श्वेत वसन अपराध का। श्वेत वसन अपराध यानी कोई बड़ा जो है औद्योगिक व्यक्ति है, कोई पूंजीपति वर्ग का व्यक्ति है, वो धीरे से वहाँ से घपला कर रहा है, धीरे से कोई अपराध कर रहा है जो कानून की दृष्टि से अपराध है, लेकिन कानून उसको पता नहीं कर पा रहा कि ये अपराध है, या फिर पता कर पा रहा है तो कुछ उस पर एक्शन नहीं ले रहा है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने कहा सदरलैंड महोदय ने कि ये उच्च पद के व्यक्ति द्वारा किया जाता है, जो समाज में उच्च प्रतिष्ठित व्यक्ति होती है उनके द्वारा किया जाता है, लोगों को पता भी नहीं चलता। आगे देखते हैं हार्टुंग। हार्टुंग महोदय क्या कहते हैं? हार्टुंग महोदय कहते हैं कि श्वेतवसन अपराध वह अपराध होते हैं जो कि समाज के उच्च आर्थिक वर्ग से संबंधित होते हैं, यानी जिनके पास मनी सप्लाई ज़्यादा होती है ऐसे लोग ये अपराध करते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता है, तथा साधारणतः शिक्षित वर्ग के लोग भी करते हैं। अब भैया जिनके पास ज़्यादा पैसा होगा वो कोई अपराध कर देंगे तो वो अपराध नॉर्मली हो जाता है, उसको कोई ज़्यादा उतना नहीं लेते, ठीक है। साथ ही अगर कोई व्यक्ति शिक्षित है बहुत ज़्यादा और वो भी थोड़ा बहुत अपराध कर लेता है तो भी समाज में उसको थोड़ा वरीयता मिल जाती है। तो इस प्रकार से जो अपराध किए जाते हैं उस अपराध को हम श्वेत वसन अपराध कहते हैं, अकॉर्डिंग टू हार्टुंग, मतलब हार्टुंग के अनुसार। आगे बढ़ लेते तो इन सभी को आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है, हालांकि सबको नहीं याद करना है आपको। सदरलैंड तो मुख्य इंपॉर्टेंट है, हार्टुंग को भी या टैफ्ट को किसी को या एक दूसरे को ध्यान रख लीजिएगा आप लोग, बस <clears throat> पूरा नहीं लिखना है आपको, बस एक दो दो उदाहरण लिख देने, तीन उदाहरण, बस दो बहुत हो गए। उसके बाद में एक अपने अनुसार आता है, उपयुक्त विवेचन से के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि श्वेतवसन अपराध वह अपराध होता है जो समाज में उच्च व्यक्तियों के द्वारा या उच्च पद प्राप्त व्यक्तियों के द्वारा या शिक्षित वर्ग के व्यक्तियों के द्वारा या ऐसे व्यक्ति।
जो करते हैं व्यवसाय के नीचे करने वाले अपराध जिसको हम लोग नहीं जान पाते या कानून के दांव पेच में नहीं आते, इस प्रकार के अपराध को हम श्वेतवसन अपराध कहते हैं। अपनी भाषा में नीचे लिखना है आपको, पहले इन दोनों की परिभाषा लिख के फिर नीचे जो है अपनी भाषा में थोड़ी परिभाषा लिख देनी, उसके बाद में बस सीधे चलो उसकी विशेषता समझ लो, विशेषता के बाद में फिर कारण, मतलब कुछ भी पूछा जाए तो आप ऐसे कर सकते हैं। अब टैफ्ट महोदय के शब्दों में देखते हैं। टैफ्ट महोदय कहते हैं कि श्वेतवसन अपराध से तात्पर्य उन सभी संगठित अपराधों से होता है जो कानून का उल्लंघन करने वाले विशेषज्ञ व्यक्ति अथवा समूह द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु किया जाता है। अब टैफ्ट महोदय थोड़ा अलग परिभाषा देते हैं और टैफ्ट महोदय कहते हैं कि यह अपराध वे अपराधी करते हैं जो कि कानून को भली भांति जानते हैं कि कानून मतलब क्या होगा क्या होगा, कानून से मतलब बचने के लिए पूरा उपाय करते हैं। जैसे कि कभी-कभी आपने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा कि मतलब कानून से किस प्रकार से लोग बचते हैं। जैसे अजय देवगन सर जी की एक मूवी है, उसका नाम है दृश्यम। दृश्यम में देखते हैं वो उसके लड़के को ख़त्म कर देता है, मतलब उसकी लड़की से मतलब कुछ गलत संबंध करता है, मतलब गलत संबंध नहीं, उसको आता है उसके घर पे कहता है कि नहीं हमारे साथ चलो, तो उसको ख़त्म कर देता है। पूरे मूवी में अजय देवगन क्या करता है, ये बचाता ही रहता है। तो इस प्रकार का जो अपराध होता है, यानी कि जो कानून को जानते भी हैं कानून से बच भी जाते हैं, इस प्रकार के अपराध को हम क्या कहते हैं, तो इस प्रकार के अपराध को हम श्वेत वसन अपराध कहते हैं। मतलब एक हो वो मतलब प्रतिष्ठित व्यक्ति हो, ये होना चाहिए कि प्रतिष्ठित हो, लेकिन जो टैफ्ट कहते हैं, टैफ्ट ने कहा विशेषज्ञ व्यक्ति, जो क्या है कानून का उल्लंघन करने वाले विशेषज्ञ, यानी कानून जानते हुए भी उसको घुमा दें कानून को, ऐसे व्यक्ति, ठीक है। अथवा समूह द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति, या फिर कोई समूह है उसके द्वारा उस समूह की कोई आवश्यकता है उसकी पूर्ति के लिए कोई अपराध कर दिया जाए और बाद में वो सारा मैनेज कर ले, तो ये होता है। आगे देखते हैं क्लीनार्ड के मतानुसार। क्लीनार्ड कहते हैं कि श्वेतवसन अपराध ऊंची व्यावसायिक परिस्थिति के व्यक्तियों के द्वारा अपने किया जाता है। तो श्वेतवसन अपराध जो होता है ऊंची व्यावसायिक परिस्थिति, जब ऊंची व्यावसायिक परिस्थिति मतलब कोई बड़े धंधे धंधाकार है वो करे तो उसके द्वारा किया गया अपराध होता है, उसी से संबंधित होता है, ठीक। उपर्युक्त परिभाषाओं के आधार पर श्वेतवसन अपराध की परिभाषा तथा प्रकृति को निम्नलिखित विशेषताओं के द्वारा समझा जा सकता है। आइए देख लेते हैं कौन कौन सी विशेषताएं हैं। इसी प्रकार से आपको भी लिख देना है। अब हो सकता है आप पॉइंट में लिखते हैं, हो सकता है आप पॉइंट में ना लिखें, कोई उसमें दिक्कत नहीं होती। आप पॉइंट में लिखेंगे तो भी ठीक है, नहीं पॉइंट में लिखते तो भी ठीक है। आगे देखते हैं, ऐसे अपराध उच्च सामाजिक आर्थिक स्थिति वाले व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये लाइन की जो श्वेत बसन जो अपराध होता है वह जो समाज में उच्च आर्थिक उच्च सामाजिक यानी समाज में उनकी उच्च स्थिति है, यानी समाज के लोगों में मतलब उनकी परिस्थिति क्या है, ऊंची है, साथ ही उनके पास मनी सप्लाई यानी पैसा भी ज़्यादा है, तो ऐसे प्रकार के जो व्यक्ति अपराध करते हैं तो उसको श्वेत बसन अपराध कहते हैं। अगला देखते हैं, ये वे अपराध हैं जिन्हें एक व्यक्ति अपने व्यवसाय अथवा पेशे का लाभ प्राप्त करके करता है। तो अपना कोई उसका पेशा है, उस, उस बड़ा पेशा है और उससे वो क्या करता है, अपना लाभ, स्वयं का लाभ साधता है। तो इस प्रकार के चीज का के प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, श्वेत वसन अपराध कहते हैं।
अगला देखते हैं, इन अपराधों की प्रकृति साधारणतः प्रत्यक्ष ना होकर के अप्रत्यक्ष होती है, यानी ये प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखेगा कि ये इन्होंने अपराध किया है, लेकिन उसके मतलब नीचे से अपराध करते रहेंगे। मिर्जापुर में वेब सीरीज में देखा होगा आप लोगों ने, हालांकि नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, मत देखना उसको, उसमें बहुत ज़्यादा अपराध को बढ़ावा मिला है। उसमें कालीन जो है के तरह मतलब नीचे नीचे क्या होता है, कट्टे की सप्लाई करते रहते हैं लोग, तो वो होता है कि मतलब अप्रत्यक्ष रूप से सारी चीज़ें कर रहे हैं। आगे देखते हैं, ये अपराध मुख्यतः आर्थिक प्रकृति के होते हैं। आर्थिक प्रवृत्ति मतलब ये पैसा वैसा वगैरह के मामले में जुड़े हुए होते हैं, मतलब पैसे से जुड़े हुए हैं, मतलब ज़्यादा इनकम की सोच, इस प्रकार से, ठीक। <coughs> सॉरी, आगे देखते हैं, सफेद पोश अपराधी साधारणतः कानून की पकड़ से बाहर होते हैं। तो ये क्या होते हैं, कानून की पकड़ से बाहर होते हैं। कौन? श्वेत व्यसन जो अपराधी होते हैं, क्योंकि कानून को भी इधर उधर से कुछ ना कुछ मैनेज करते हैं इधर उधर से, ठीक है। इस प्रकार क्या होता है, तमाम सारे जो है, और पुलिस जो है रिकॉर्डों में इनका बहुत कम नाम मिलता है, इसके कारण से इन पर कोई विश्वास नहीं करता। और भी ऐसे आप लिख सकते हैं कि इस प्रकार का अपराध केवल दंड पर जोर नहीं देता, फिर दंडीयता को सम्मिलित करता है। बस इतना पाँच हो गया, पाँच बहुत ज़्यादा है, ठीक। आगे देखते हैं हम, अब इसके कारण देख लेते हैं। तो किन कारणों से बढ़ता है क्या श्वेत व्यसन अपराध। तो आपने विशेषताएं समझ ली, थोड़ी बहुत विशेषताएं समझ ली, थोड़ा कारण देख लेते हैं भैया। देखिए कारण देखते हैं श्वेत व्यसन अपराध का, ठीक। चलिए श्वेत व्यसन अपराध के थोड़ा कारण देख लें। देखिए कारण, श्वेत व्यसन की विशेषताओं से रिलेटेड जो सदरलैंड ने दिया है उस पर मैं एक दिन चर्चा करूंगा, ठीक है। कारण देख लेते हैं। तो सदरलैंड ने भी बहुत सारे कारण माने, सदरलैंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके लिए। देखिए पहला जो इसका जो है कारण होता है श्वेत श्वेत व्यसन अपराध को बढ़ावा देने का, कानून के प्रति अनभिज्ञता। कानून के प्रति अनभिज्ञता, इसको समझते हैं क्या होता है। वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के कानूनों की संख्या इतनी बढ़ गई है कि अनपढ़ एवं साधारण व्यक्ति तो क्या शिक्षित लोग भी कई कानूनों को नहीं जानते। इनका लाभ श्वेत व्यसन अपराधियों को मिलता है। तो क्या होता है, कानून में इतने अपने भारत में लगभग आप देखते होंगे, अगर मैं संविधान की बात करूं तो संविधान में कितने अनुच्छेद हैं। संविधान में पहले जब संविधान बना था तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, ठीक है। उसके बाद में आठ अनुसूचियां थी और आपके बाईस भाग थे, ठीक है। लेकिन अब वर्तमान की बात करूं तो तीन सौ पंचानवे तो वो मूल रूप से हैं ही, लेकिन उनमें उनमें का खा गा इस प्रकार से वृद्धि हुई अंदर, और लगभग चार सौ साठ के ऊपर जो है चार सौ पैंसठ या चार सौ साठ के ऊपर जा चुके हैं कौन, अनुच्छेदों की संख्या हो गई भारतीय संविधान में, ठीक। इसके साथ ही साथ बारह अनुसूची हो गई है, चार अनुसूचियां बढ़ी, इसके साथ ही साथ पच्चीस भाग हो गए हैं, ठीक। तो कुल मिलाकर के ध्यान रखेंगे, कुल मिलाकर के पच्चीस भाग हो गए हैं, लेकिन बाईस ही संख्या में दिया गिना जाता है क्योंकि तीन की कमी हुई, तीन बढ़े हैं, ठीक। इस प्रकार से आप ध्यान रखते हैं।
हालांकि वो अलग की बात है। तो संविधान में बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखी हुई हैं अपने भारतीय संविधान में। दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका संविधान है? भारत का संविधान है। दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है भारत का, ठीक। तो इसमें क्या है, कठोरता कम है, लचीलता ज़्यादा है। मतलब यहाँ पे जो है कानून, मतलब सौ अपराधी छूट जाएं लेकिन मतलब एक निर्दोष को सजा नहीं होनी चाहिए। भारतीय संविधान के अनुसार सौ निर्दोष छूट जाएं लेकिन एक जो है मतलब सौ जो है अपराधी छूट जाए लेकिन एक निर्दोष को क्या नहीं होनी चाहिए, सजा नहीं होनी चाहिए, भारतीय संविधान कहता है ये बात, ठीक। इसलिए देखते हैं न्यायिक पुनरावलोकन, पता नहीं क्या क्या होता है। निर्भया वाले केस में आपने देखा होगा कितना जो है हुआ था कि वहां तक फांसी तक जाकर राष्ट्रपति का क्या हुआ था क्या नहीं, कितना कानून में लगा दिए थे कानून के जो जानने वाले लोग थे। तो ये क्या होता है इसमें श्वेतवसन अपराधी में कि लोग कानून तो जानते भी हैं और कुछ लोग कानूनों में नहीं जानते। इसमें भी कानून इतना बड़ा कि कोई कानून के जो अच्छे अच्छे सलाहकार होते हैं वो भी पूरा कानून नहीं जानते। जैसे आईपीसी वगैरह है, आईपीसी इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड संहिता जिसको कहते हैं, उर्दू में ताज़ीरात हिंद कहते हैं, ताज़ीरात हिंद दफा दफा मतलब धारा होता है, ठीक। तो ये होता है। तो इनमें बहुत ज़्यादा अपने यहाँ पे वो है, बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखी हुई हैं, तो इससे उसमें थोड़ा कन्फ्यूजन होता है, तो लोग अपराध कर लेते हैं। इसका फ़ायदा कौन उठाते हैं उठाते हैं श्वेत बसन अपराधी उठाते हैं और कार्य कर लेते हैं। आगे देखते हैं पूंजीवादी वर्ग की संरचना। पूंजीवादी वर्ग की संरचना, पूंजीवादी व्यवस्था में पूंजीपति, पूंजीपति मतलब होता है कि निजी कार्यों को बढ़ावा देना, ठीक। जिन जिनके पास पैसा ज़्यादा होता है पूंजीपति मतलब उनके पास पैसा ज़्यादा है, पूंजी बहुत ज़्यादा उनके पास, मतलब पैसे ज़्यादा हैं, और इसलिए वो जैसे प्राइवेट स्कूल देखते हैं वो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आता है, ठीक। प्राइवेट बस देखते हैं, वो प्राइवेट बस जो है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जो जो है आपका हो रहा है, ये निजीकरण हर जगह पे आप देखते हैं कि सब प्राइवेट हो रहा है, ये सब जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर झुकाव है, ठीक। क्या है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की ओर झुकाव है, को समझ लेते हैं इसके कारण से कैसे श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिलता है। तो पूंजीवादी व्यवस्था में पूंजीपति एवं उद्योगपति श्रमिक वर्ग का क्या करते हैं, शोषण करते हैं और आधिकारिक धन कमाते हैं, मतलब अधिकाधिक धन कमाते हैं, आधिकारिक नहीं अधिकाधिक धन कमाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा धन प्राप्त कर लेते हैं। वे वैध और अवैध तरीकों से अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाए रखना चाहते हैं। जो उच्च वर्ग के लोग होते हैं, उच्च वर्ग निम्न वर्ग को परास्त करना चाहते हैं। दोनों ही वर्ग आर्थिक प्रतिस्पर्धा में अनैतिक साधनों, झूठे विज्ञापनों, घूस, कालाबाजारी, जालसाजी आदि का सहारा लेते हैं। इस प्रकार पूंजीवादी व्यवस्था में श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिलता है। क्या मतलब जैसे दिखाते हैं कि फेयर एंड लवली लगाने से जो है काला आदमी गोरा हो जाता है, क्या हो जाएगा सच में? नहीं होगा। वो इतनी गोरी है जो प्रचार करती हैं उसकी, इसलिए वो मतलब वो उतनी गोरी दिखती हैं। पहले उसमें सर मुंह में कुछ लगा लेती हैं कि ताकि वो मतलब थोड़ा काला दिखे, फिर उसमें गोरा लगा लिया तो उसमें गोरी दिखने लगती हैं। मतलब वो है भी गोली, यामिनी गौतम शायद हैं, ठीक। तो वो अलग की बात है। तो क्या होता है, जो झूठे प्रचार करवा देंगे कंपनी वाले लोग कि मतलब जो है विज्ञापन करवा देंगे कि ये धमाका, ये कर लो वो कर लो, पता नहीं क्या क्या प्रचार में आता नहीं, ऐड वगैरह में देखते हैं आप लोग, तो इससे भी बढ़ावा मिलता है। मतलब कि आपकी वस्तु उतनी क्वालिटी की है नहीं, लेकिन क्वालिटी आप बढ़वा के उसको बता रहे हैं, ठीक।
ये भी सारी चीज़ें एक अपराध की श्रेणी में आती है, लेकिन वो उतना अपराध बड़ा नहीं माना जाता, लेकिन अपराधता भी बड़ा माना जाता है। जब आप जो है अनैतिक साधनों का प्रयोग करते हैं, घूस, कालाबाजारी ये सब करते हैं, तो ये सब बड़े व्यक्ति ही करते हैं घूस वगैरह वाला। आगे देखते हैं भौतिकवादी युग, इससे कैसे बढ़ावा मिलता है भौतिकवादी युग से। वर्तमान समय में लोगों में भौतिकवादी मनोवृत्तियां बढ़ी हैं। प्रत्येक व्यक्ति येन केन प्रकारेण मतलब इधर उधर से किसी भी प्रकार से धन कमाकर अधिक से अधिक चाहता है। आज इस आधुनिक युग में व्यक्ति व्यक्ति का मूल्यांकन इसी आधार पर किया जाता है, उसके पास कितनी संपत्ति है। इस प्रकार व्यक्ति इस संसाधनों की पूर्ति हेतु समाज विरोधी कई प्रकार के कार्य करता है। इससे वो अपराधी विधियों का सहारा लेता है और समाज में तमाम प्रकार के ऐसे कार्य करता है जो समाज विरोधी भी होते हैं, कानून विरोधी भी होती है, लेकिन उनका कोई विरोध नहीं करता। ठीक, आगे देखते हैं राजनीतिक कारक। राजनीतिक कारक कौन से होते हैं? राजनीतिक अस्थिरता भी श्वेतवसन अपराध की एक प्रमुख कारक है। राजनीति वर्तमान समय में एक पेशा बन गई है। अनेक राजनेता, मंत्रीगण एवं प्रतिनिधि अपने स्वार्थ के लिए तस्करों, चोर डाकुओं, स्मगलर मतलब स्मगलर जो होते हैं, स्मगलर मूवीज वगैरह में आपने सुना होगा, स्मगलर स्मगलिंग करते हैं, मतलब ठीक, तो सप्लाई करते हैं इधर उधर, स्मगलिंग करते हैं, ठीक, ये ध्यान रखेंगे। आदि को संरक्षण देते हैं। उनका संबंध पूंजीपतियों एवं अंतर्राष्ट्रीय गिरोहों से होता है। राजनेता अपराधियों को छुड़ाने में भी मदद करते हैं। तो कोई जो अपराधी होते हैं वो नेता मंत्री के पकड़ में होते हैं, नेता मंत्री जो है उनको बढ़ावा देते हैं, उनके अपने पास जो है मतलब उनको शरण देते हैं। जैसे कानून में कोई बात हो गई तो फोन कर दिया कान थाने में कि हाँ नहीं तो छोड़ दो मेरा आदमी, जाओ, ठीक, तो इस प्रकार से होता है, तो इससे बढ़ावा मिलता है राजनेताओं से, यानी ये राजनीतिक कारण हो गया। <clears throat> आगे देखते हैं सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य संबंधी कारक। प्रत्येक व्यक्ति सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य व्यवस्था को बनाए रखना चाहता है और उसमें परिवर्तन नहीं चाहता। के भय से परंपरागत मूल्यों को बनाए रखने के लिए गलत तरीकों का प्रयोग करते हैं, जैसे दहेज देने के लिए गलत साधनों का गलत साधनों के द्वारा धन का क्या करते हैं, उपार्जन करते हैं, मतलब धन को प्राप्त करते हैं, धनोपार्जन करते हैं। पूंजीपति एक तरफ दान दे करके मंदिर बनवाकर समाज में प्रतिष्ठा भी प्राप्त कर लेते हैं। इससे भी हमारे सामाजिक मूल्य ही दोषपूर्ण है। ऐसे जो ऐसे अपराध को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। बहुत सारे लोग ट्रस्ट वगैरह बनवा लेते हैं, इसमें उसमें गलत तरीके से धन रखते हैं, काला बाजारी जिसको कहते हैं, काला धन रख लेते हैं, ट्रस्ट में रखते हैं। कोई लोग जो है अलग जा जाकर मंदिर मस्जिद में, तो क्योंकि ये होता है जो धार्मिक संगठन होते हैं, धार्मिक संस्थाएँ होती हैं, उसमें टैक्स नहीं लगता है, तो वहाँ पर जाकर के ये कर लेते हैं। इस प्रकार से सारी चीज़ें चलाते रहते हैं, ठीक। तो ये भी एक अपराध की श्रेणी में आता है, ये सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य के अंतर्गत आता है। आगे देखते हैं दोषपूर्ण कानून व्यवस्था। दोषपूर्ण कानून व्यवस्था बात की जाए, हमारे देश का संविधान जो है इतना लचर है, लचीला है कि व्यापार, उद्योग, वाणिज्य एवं सुरक्षा तंत्र को नियंत्रित करने में अक्षम है।
कई बार आर्थिक क्षेत्र में किए जाने वाले अपराधों की तो जानकारी भी नहीं पाता, फिर दंड की व्यवस्था भी त्रुटिपूर्ण है। इस इस सबके अभाव में श्वेतवसन अपराध को बढ़ावा मिलता है। मतलब कुछ ऐसे अपराध हैं जिनकी अभी अपराध के लिए दंड की व्यवस्था, उचित दंड की व्यवस्था भी नहीं है। जब वो अपराध हो जाता है तब बाद में दंड का निर्धारण होता है। ठीक, इस प्रकार से कुछ व्यवस्था है। तो ये होता है कानून की क्या है, दोषपूर्ण कानून व्यवस्था। आगे देखते हैं प्राथमिक नियंत्रण का अभाव। किसी भी प्रकार के अपराध को बढ़ावा देने में नियंत्रण का अभाव प्रमुख कारण माना जाता है। वर्तमान समय में परिवार, पड़ोस, मित्रों, रिश्तेदारों, जाति सदस्यों एवं ग्राम समुदायों के लोगों का अपने सदस्यों पर अनौपचारिक नियंत्रण शिथिल हुआ है। नैतिकता, ईमानदारी, सच्चरित्रता का ह्रास हुआ है। धार्मिक आस्था कम हुई है। परिणाम स्वरूप श्वेत वसन अपराध बढ़ा है। एक बात इसको समझिए, यहाँ पे लिखा होगा अनौपचारिक नियंत्रण, और अनौपचारिक नियंत्रण जो होता है वो परिवार के द्वारा किया जाता है, लोगों पर, मित्र मित्रों के द्वारा किया जाता है, पड़ोस आरी पड़ोस के लोग के द्वारा किया जाता है, रिश्तेदारों के लोग द्वारा किया जाता है, जाति सदस्यों के लोगों के द्वारा किया जाता है, गाँव के लोगों के द्वारा किया जाता है, समुदाय के लोगों के द्वारा किया जाता है। क्या अनौपचारिक नियंत्रण? जबकि औपचारिक जो नियंत्रण होता है वो कानून के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है भैया? वो कानून के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो सामाजिक नियंत्रण होता है वो क्या होता है? तो सामाजिक नियंत्रण दो प्रकार का होता है, एक तो अनौपचारिक नियंत्रण, एक औपचारिक नियंत्रण। औपचारिक नियंत्रण मतलब वो होता है जो कानून अगर किसी आप पर रोक लगाता है किसी चीज करने से, तो वो कानूनी नियंत्रण हो गया, यानी कि वो औपचारिक नियंत्रण हो गया। अनौपचारिक नियंत्रण होता है जो आप जो है व्यवहारिक रूप से समाज आप पर नियंत्रण रखता है, वो क्या हो गया, वो सामाजिक नियंत्रण हो गया। तो सामाजिक नियंत्रण पर वीडियो जल्द ही आएगी और सेकंड पेपर में, तो आप जो है बने रहेंगे हमारे साथ, तो आपको वीडियोस मिलती रहेंगी। ठीक, तो इस प्रकार से आप देख सकते उसकी क्या हुआ, ईमानदारी, नैतिकता, सच्चरित्रता का हरा ह्रास हुआ है। नैतिकता तुमको कानून नहीं सिखाता, ना ईमानदारी कानून सिखाता, ना सच्चरित्रता कानून सिखाता है, सिखाता है उस व्यक्ति का धर्म और उस व्यक्ति कौन से समाज में पला है, किस व्यक्ति के यहाँ पैदा हुआ है, उसके मा, उसको माहौल कैसा मिला, उसके अकॉर्डिंग वो चलता है। तो ये सभी का क्या हुई है, ह्रास हुआ, ह्रास मतलब कमी हुई है। ठीक है, धार्मिक आस्था लोगों में कम होती जा रही, जिसके कारण से श्वेत वसन अपराध को बढ़ावा मिला है। आपने जो है पढ़ा होगा, जो है किसी भी धर्म में अपराध को बढ़ावा देने के लिए नहीं कहा गया होगा। ठीक है, मैं नहीं कह सकता कि जो है किसी धर्म में कहा गया है, मैं तो बता रहा हूँ जैसे कि हिंदू धर्म में हमने पढ़ा तो हिंदू धर्म में अपराध को बढ़ावा देने के लिए तो एक भी बात जिंदगी में कही नहीं गई है। अपराध जो है यहाँ पर यहाँ पर एक बात कही गई है कि अगर जो है आप बहुत ज़्यादा भूखे हैं और आपको मतलब बहुत दिन से भूखे हैं, तो आप अगर चुरा करके खाना खा लेते हैं तो वो आपका जो है अपराध नहीं माना जाता। जैसे हनुमान जी भूखे थे तो हनुमान जी ने लंका में जाकर के वो खाया था, लेकिन वो चुराया नहीं था, ज़बरदस्ती खाया था। तो इस प्रकार के अपराध को अपराध नहीं, मतलब पेट अगर के लिए अपराध किया जाए, पेट के लिए मतलब क्या रोटी वगैरह चुरा के खाया जाए तो वो अपराध की श्रेणी में उतना नहीं माना जाता। ठीक, इतनी बात कही गई है। तो कुल मिलाकर के धार्मिक आस्था, चाहे कोई भी धर्म हो, कोई भी धर्म जो है किसी ये नहीं कहेगा कि जाओ तुम अपराध करो। तो हर धर्म जो है वो कहता है कि अपराध, आपराधिक नियंत्रण मतलब धार्मिक हिसाब से अगर लोग चलें तो बहुत ज़्यादा संस्कृति जो है सुदृढ़ हो जाएगी, बहुत अच्छी चलेगी। ठीक, लेकिन अब धर्म धर्म को लोग भूल रहे हैं, लोग जो है क्या बन रहे हैं, नास्तिक बन रहे हैं, नास्तिकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। तो दियो नास्तिकवाद को बढ़ावा, आगे अपराध होगा, कानून में जेल में बंद होगी, आगे यही सब होगा। तो क्या हो रहा है, नास्तिक बनते जा रहे हैं, यानी धार्मिक आस्था कम हुई, धार्मिक आस्था कम हुई, इसके परिणाम स्वरूप श्वेत व्यसन अपराध को बढ़ावा मिला है, ना कि श्वेत व्यसन अपराध को बढ़ावा मिलता है। इसके कारण से धार्मिक, इससे बाल अपराध को भी बढ़ावा मिलता है, इससे जो है अपराध को भी बढ़ावा मिलता है, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे देखते हैं, अगला है आपका, अगला है सामाजिक विघटन। सामाजिक विघटन की स्थिति में भी क्या होता है, श्वेत व्यसन अपराध को क्या मिलता है, बढ़ावा मिलता है। या समाज के लोगों का या फिर सामाजिक विघटन होता है, समाज का ह्रास होने लगता है, सामाजिक नियमों की कमी होने लगती है, सामाजिक मापदंड, सामाजिक मूल्य जो है उनका पतन होने लगता है, खात्मा होने लगता है, तो इस प्रकार के अपराध बढ़ते हैं। अब समाज के लोगों पर कौन विश्वास करता है? आपके आरी पड़ोस वाले कहेंगे ये काम ना करो बेटा, तो तुम क्या मानोगे? नहीं मानोगे, कहोगे हमारे पापा तो कह नहीं रहे हैं, तुरंत करोगे, ठीक, ये बात है ना। आगे देखते हैं, ऐसे अपराधों में वृद्धि का एक एक कारण यह भी है कि इस प्रकार के अपराधों में गोपनीयता भी होती है। इसमें गोपनीयता होती है, मतलब चोरी छुपा कर लेते हैं सारी चीज़ें। आगे देखते दसवां है, इस प्रकार के अपराध के शिकार व्यक्तियों की निष्क्रियता भी इस अपराध की श्रेणी को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं, ठीक। तो क्या करते हैं, शिकार जो इसमें जो है व्यक्ति होते हैं और छोटे लोगों को इनमें इसमें फंसा दिया जाता है। जो बड़े लोग होते हैं वो तमाम सारे नौकर चाकर रखते हैं, कहीं किसी से कार्य करवा लेते हैं, कहीं किसी से कार्य करवा लेते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से वो लोग पैसा पाते हैं, कार्य कर देते हैं, और करवाता कौन है, बड़े लोग करवाते हैं। तो इस प्रकार के अपराध को हम क्या कहते हैं, इस प्रकार के अपराध को हम श्वेत वसन अपराध कहते हैं। और इसका ये भी कारण है कि जो जिनसे करवाते हैं वो लोग जाकर के कानून में ये बताते नहीं कि हमसे करवाया, क्योंकि उनकी उनका जो है क्या रुक जाएगा, उनका धंधा रुक जाएगा, वो जो कमा खा रहे हैं अपने बीवी बच्चों का पालन पोषण कर रहे हैं वो रुक जाएगा उनका, ठीक। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं अपराध, श्वेत वसन अपराध क्या होता है, ठीक। तो श्वेत वसन अपराध और अपराध में कारण वाली नेक्स्ट वीडियो हमारे आपके सामने आएगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।